देश की संसद में इस वक्त मौनसून का सत्र चल रहा है विरोधी पाठियां कमरकस के सरकार को घेरने की कोशिश में जुटी हुई है और पिछले कई महिने से विपक्ष अलग-अलग मुद्दो को लेकर सरकार पर हमलावर है ऐसे में इंडिया टीवी आपके लिए लेकर आया है इस वक्त का सबसे बड़ा सर्वे इंडिया टीवी मैटराइस का सर्वे बता रहा है कि अगर आज चुना हुए तो पधान मंतरी नरेंदर मोधी को 362 सीट मिल सकती है साथ ही इनमे से भी बीजेपी को अकेले पर 326 सीट मिलेंगी वहीं इजी की सोनिया से पूझताच को लेकर आग बबूला कॉंग्रेस सिर्फ 49 सीट ही जीत पाएगी दूसरे विरोधियों का भी यही हाल है अगर आज चुनाफ हुए तो ममता बानर जी सब सिर्फ 26 सीट जीत पाएगी वहीं अरविन केजरिवाल की खाते में जाएगी 5 सीटे यह देश की सियासी मूट का सबसे बड़ा सर्वे है यहां हर सवाल का जवाब है पीएम मोधी का ग्राफ कहां तक पहुँचा रहुल गांधी से लेकर ममता बनर जी तक अरविन केजरिवाल से लेकर उधव ठाकरे तक लोकप्रियता के पैमाने पर कहां खड़े है हर सवाल का जवाब आपको इस रिपोर्ट में मिलेगा इंडिया टीवी ने देश की नब्ज जानने के कोशिश की और जनता का मूट क्या है यह जानने के लिए एक डीटेल्ड सर्वे करवाया जनता की राय क्या कहती है उस सर्वे का सबसे बड़ा नतीजा यह है इंडिया टीवी मेटराइज की सर्वे के मताबिक अगर आज लोकसभाचुनाव होती हैं तो NDA को 262 सीटे मिल सकती है UPA को 97 और अन्य को महज 84 सीटों पर संतोश करना पड़ेगा यानि देश में PM मोधी के लहर नहीं आंधी बरकरार है देश के सियासी मूट की सारी बारी किया आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले यह जान लीजिए कि इंडिया टीवी मेटराइज सर्वे 11 जुलाइ से 24 जुलाइ के बीच की आगया है हमारी टीम देश की 136 संसदिय सीटों तक महची हमने 34,000 लोगों को सर्वे में शामिल किया जिसमें करीब 20,000 पुरुष और 15,000 महिलाएं है सबसे खास बात यह है कि इसमें दावे के गलत होने के गुणजाईश सिर्फ माइनस प्लस टू है देश की मूट को ग्रास रूट लवल पर परखा गया देश के नेताओं का पब्लिक से कैसा कनेक्शन है उसकी जाज परताल की गई और उसकी आधार पर सर्वे की रिपोर्ट बताती है कि साल 2019 में बीजेपी के पास 303 सीटे थी ताज़ सर्वे में आखडा बड़ी उच्छाल लेकर 326 तक पहुँच रहा है इसी उच्छाल के साथ NDA का आखडा भी 2019 में 348 के मुकाबले 362 तक जा रहा है यानि सूपर बंपर जी इन 362 में से बीजेपी के 326 जेडियू को चौध है शिवसेरा शिंदेगुट को 11 और अन्य को भी 11 सीटे मिलने का नुमान है आज जिस पकार से इतने संकटों के बावजूद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रतों में केंद्र सरकार और हमारी कई राज्य सरकारे काम कर रही है ये लोगों के दिल को चौग गया है जिस पकार से देशों भर में लोगों का विश्वास पना है कि प्रधान मंत्री मोदी जी ने एक भष्टाचार मुख और विकास से प्रेवित सरकार दिये जिस पकार से बिना भेदभाव के हर वर को सरकार की अन्य अन्य योजनाओं का लाब मिला है जिस पकार से पूरे देश में युवा हो, महिलाएं हो, वंचित लोग हो गरीब से गरीब व्यक्ति को आज लगता है कि ये सरकार मेरी सरकार है प्रदान मंत्री मेरे भविश्य की चिंता करते हैं ये जो बावना है ये आपके सर्वे में जो दिखा रही है ये एक पकार से उसको स्पष्ठी करण करती है प्यम मोदी का ग्राफ बढ़ता हुआ साफ दिख रहा है बावजु दिसके की विरोधी संसत से सडक तक बवाल काट रहे हैं देश के हर मुद्धे में आरोपों की तोप सीधे प्यम मोदी के गुमा रहे हैं ऐसे में एक बार विपक्ष की सीटों का अनुमान भी देख लीजिए सर्वे के मुताबिक यूपीए को मिलने वाली सतानवे सीटों में से कॉंग्रेस को 49 मिल सकती हैं धीम के को 25, एनसीपी 6, आर्जेडी 4, ठाकरे शिवसेना 3 और 20 सीटें अन्य को मिल सकती हैं जबकि यूपीए के बाहर की दूसरी पार्टियों की बात करें तो 84 सीटों में से त्रणमूल कॉंग्रेस को 26, YSR को 19, PSR 8, आम आद्मिय पार्टी 5, समाजवादी पार्टी 2 और अन्य को 24 सीटें मिलने का नुमान है विपक्ष कारोप है कि इस वक्त देश में महंगाई और बिरुजगारी चरम पर है लोगों को ना खाने को मिल रहा है ना ही नौकरी है सर्वे में इन सवालों को शामिल किया गया तो जवाब मिला देश में सबसे बड़ा मुद्धा पीया मोदी का चेहरा है उसके बाद लोग पीया मोदी के विकास के मौडल के मुरीद है महंगाई को 17 फीजदी, रोजगार 15 फीजदी और अपने सांसत की चवी को 6 फीजदी लोग असली मुद्धा मानते हैं ये बेरुजगारे की बात कोई आज से उठा रहे हैं क्या ये तो हमेशा उठाते हैं महंगाई की बात को आज से उठा रहे हैं क्या लेकिन देश समझता है क्या युक्रेन के युद्ध के कारण अगर दुनिया के उपर दबाओ है अगर तेल की कीमतों के कारण भारत में तेल होता नहीं है तो तेल की राज़नीती क्या अमेरिका क्या इंगलेंड सबको परशान कर रही है इंगलेंड को भी सब्सक्राइब देना पड़ रहा है तो नरेंद मुद्ध देश को समझाला कैसे है इस बात को समझे जनता कठनाई को समझती है और ये भी जानती है कि इसमें आगे रास्ता कौन दिखाएगा हमने कभी नहीं कहा कि सबको सरकाई नौक्री मिलेगी ये मुझे ये बताईए कि अगर देश में नाशनल हाईवे इतनी बड़ी संक्या में पहुँचे है अब बात करते हैं देश की सबसे बड़ी आबादी वाले राजी यूपी की जहां बीजेपी की डबल इंजिन की सरकार है प्रदेश में सीम यूगी का चेहरा है तो देश में पीम मोधी का यूपी को लेकर इंडिया टीवी के सर्वे के मताबिक बीजेपी 76 सीटों के साथ इतिहास रच्चती दिख रही है अखिलेश को केवल दो सीटों से ही संतोष करना पड़ सकता है मायावती का तो खाता भी नहीं खुलता दिख रहा वही राहूल गांधी के पार्टी एक सीट से दो पर पहुँच सकती है 2024 के लोकसभा चुनाओं में मानी स्री नरेद मुदी जी को फिर से देश का प्रधान मंतरी बनाने के लिए यहां के जन मन में जो गूंज रहा है वो 75 प्लस गूंज रहा है और आप 75 प्लस का नंबर लेकर के आये हैं मैं इसके लिए धन्यवाद करता हूँ लेकिन कहो discuss पुरोदियों का खाता भी न खुले तो कोई आफ़सर इसलिए मत करिएगा क्योंकि जनता का भरोसा मोदी जी हैं गरीब का भरोसा मोदी जी हैं महिलाओं का भरोसा मोदी जी हैं ब्रश्टाचार खतम करने की गारंटी मोदी जी हैं, सीमाओं की सुरच्छा मोदी जी हैं, किसानों की आमदनी बढ़ाने का लच्छ पूरा करने का विश्वास मोदी जी हैं, तो यहां मोदी जी के प्रती जो देश का भरोसा है, नौजवान का भरोसा है, बड़े बुजुर की सरगर्मी शुरू हो चुकी है सरवे के मुताबिक अगर आज चुना हुए तो आज भी वही आक्रे दोहराए जाएंगे जो 2019 में दोहराए गए थे यानि कि गुजरात की 26 में से 26 सीटें बीजेपी के खाते में जाती दिख रही हैं गुजरात के बाद रुख महराष्ट का जहां सियासी हलचल का तूफान अभी शांत नहीं हुआ है उधव के नेतरत वाली सरकार जा चुकी है शिंदे गद्धी संभाल चुके हैं ऐसे में सर्वे का नतीजा बताता है कि बीजेपी को तीन सीट का फायदा हो सकता है उधव ठाकरे को नुकसान होगा तो शिंदे रहा है डेप्टी सीयम जो है डेवेंदर जी जो है फटने इससर है उनको उन्होंने भी पिछले पास साल में मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने अच्छा कारे किया अब हम लोग दोनों मिलकर काफी मेहनत कर रहे और लोगों को जो चाहिए वो देने के कोशिश हम हुए हम शुषणा प्रमुग जी की भूमिका लेके आगे बढ़ रहे और यही लोगों की भूमिका यह लोगों को भी पसंद है ताकि यह हमारा सरकार जो है यह सबी वर्गों के लिए काम कर रही है हमारी सरकार मैं किसी के उपर कृटिसाइज ने करूंगा या किसी को लेकिन हम काम करके हमारी रेखा को बढ़ाएंगे आगे बढ़ाएंगे रेखा को लंबा करेंगे हम किसी की रेखा को पोचने का काम हम लोग नहीं करतें यह मेरा स्वभाव नहीं है मारेश्टर के सीम के पास वक्त है लेकिन MP में चुनाव अगले साल है सर्वे बताता है कि MP में BJP को 29 में से 28 सीटे मिल सकती हैं जबकि राहूल गांधी को किवल एक सीट से संतोष करना पड़ सकता है मद्यप्रदेश और राजस्थान के विधान सभा चुनाव एक साथ है राजस्थान सांपरदाइक वारदातों के लिए सुर्ख्यों में है अशोग गहलोत पार्टी और पबलिक दोनों फ्रंट पर जूज रहे हैं ऐसे माहल में सर्वे बताता है कि बीजेपी इस बार भी राजस्थान में क्लीन स्वीप कर रही है 25 की 25 सीटें पीएम मोधी के खाते में जाती दिख रही है बाद पश्चमंगाल के करें तो वहां का सर्वे अपनी पुरानी कहानी दोहरा रहा है यानि ममता और मजबूध हो रही है सर्वे के मताबिक बीजेपी की सीटें कम हो सकती है ममता को चार सीटों का फायदा हो सकता है हाले कि राहुल गांधी की सीटों पर कोई फर्क पड़ता नहीं देख रहा और अब बिहार की जिसे भारत का सबसे जागरुक राजनी तेक राज्य कहा जाता है बिहार में पियम मोदी को बंपर फायदा होता दिख रहा है पिछली बार 17 सीटें मेली थी आज चुनावए तो 21 मिल सकती है नीदिश कुमार को दो सीटों का नुकसान है पासवान के दोनों गुटों का खाता खुलना मुश्किल है तो रहुल को केवल एक सीट से संतोष करना पड़ सकता है सर्वे बता रहा है कि पियम मोदी के सामने दूर दूर तक कोई नहीं संसत के अंदर और बाहर बवाल काट रहे विपक्ष को देखना होगा कि वो जिन मुद्दों के लिए लड़ता दिखाई दे रहा है क्या पबलिक उससे चुड़ भी रही है